श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि पंडित जी के विवाद को लेकर लोग उल्टी सीधी बातें बोल रहे हैं, कुछ भी बोल रहे हैं जिसका कोई अर्थ ही नहीं बनता है। पर दोस्तों मुझे एक बात समझ नहीं आती, जो लाखों करोड़ों लोग पंडित जी की शिव महापुराण कथा सुनते हैं, जो पंडित जी को दिल से मानते हैं, भाई वो लोग आज कहाँ हैं? उनका साथ आज पंडित जी को क्यों नहीं मिल रहा है? क्योंकि दोस्तों जहाँ पर भी आप वीडियो देखोगे वहाँ पर प्रेमानंद जी के बारे में या वृंदावन के संतों के बारे में बात की जाएगी, पर पंडित जी के बारे में कोई भी यहाँ पर बात नहीं की जाएगी कि पंडित जी ने भी अगर कोई बात बोली है तो वो किसी प्रमाण से बोली है। और पंडित जी से बस एक ही यहाँ पर बात की जा रही है कि आप माफ़ी मांगिए, नहीं तो आपकी कथा नहीं होने देंगे, ये नहीं होने देंगे, वो नहीं होने देंगे। तो ये बात बिल्कुल भी नहीं जमती है, वो भी साधु संतों के मुखारविंद से। दोस्तों हम किसी की बुराई नहीं कर रहे हैं, हम किसी की अच्छाई भी नहीं कर रहे हैं, पर आज जो स्थिति यहाँ पर बनी हुई है उस स्थिति के बारे में हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं। देखो यहाँ पर हम आपको एक उदाहरण बताते हैं, उस उदाहरण से आप लोग समझना कि आज की जो मिसअंडरस्टैंडिंग एक लोगों के बीच में फैलाई जा रही है वो किस तरीके से जो है यहाँ पर बढ़ सकती है। दोस्तों ये पूरी बात जो है ये प्रेमानंद जी की एक वीडियो से यहाँ पर उठी हुई है, वरना दोस्तों महीने भर से पंडित जी को लेकर मथुरा वृंदावन में जो है बहुत विरोध चल रहा है। वहाँ के जो संतजन हैं भाई, जो मेरे ख्याल से पंडित जी को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते, भाई उन लोगों के द्वारा जो है महीने भर से क्या हो रहा है भाई, वृंदावन में जो है उनके खिलाफ विरोध किया जा रहा है। हालांकि उनके पुतले भी जलाए जा रहे हैं। मुझे ये बात समझ नहीं आती, वृंदावन में जो लोग रह रहे होंगे क्या उन लोगों में से कोई भी ऐसा नहीं है जो पंडित जी को दिल से मानता हो, अच्छे से जानता हो और उनकी कथा सुनता हो? बहुत सारे लोग होंगे, पर आज वो सभी लोग चुप क्यों बैठे हैं? दोस्तों ऐसा मतलब एक वो निकल कर आया कि पंडित जी को कितना बुरा लग रहा होगा कि भाई उनके पुतले वहाँ पर जलाए जा रहे हैं, उनकी उनका मुंह लगाकर, उनकी मुंह की फ़ोटो लगाकर वहाँ पर पुतला जलाया जा रहा है। तो ये एक बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं होती है। जब पंडित जी कथा करते हैं तब तो लाखों लोग, करोड़ लोग उस कथा पंडाल में पहुँच जाते हैं, पर जब आज उनको आपके साथ की चा, मतलब चाहिए तो भाई आप लोग उनका साथ क्यों नहीं दे रहे हो? जहाँ पर भी कमेंट सेक्शन में जाकर देखोगे कि भाई लोग ऐसे बदतमीज़ी से बात कर रहे हैं कि पंडित जी को ऐसे बात करना चाहिए या प्रदीप जी को ऐसे करना चाहिए, वैसा करना चाहिए, प्रदीप जी को माफ़ी मांगना चाहिए, इनको कुछ नहीं आता है, टोटके बताते रहते हैं। भाई ऐसी बातें ये बिल्कुल भी जचती नहीं है मेरे ख्याल से। तो भाई जहाँ पर भी आप लोग यूट्यूब वीडियो या कुछ भी वीडियो देखो और कमेंट सेक्शन में अगर पंडित जी के बारे में कोई भी कुछ उल्टा सीधा लिखे तो भाई आपको उसको वहीं पर जाकर जवाब दे देना चाहिए, क्योंकि भाई अब बात जो है वो हद से बाहर निकलती जा रही है। देखो सीधी सी बात वहाँ पर थी कि भाई वो जो वीडियो जो फैल रही है आजकल सबसे ज़्यादा, जिसकी वजह से ये पूरा विवाद बढ़ रहा है, भाई वो वीडियो वहीं के वहीं हटाकर पंडित जी को शांति से बुलाकर वृंदावन बुलाया जाता तो पंडित जी कभी आने के लिए मना नहीं करते। पर जिस तरीके से ये बात लोगों के बीच में लाई जा रही है और लोगों के द्वारा पंडित जी को खेल खिलाफ जो है विरोध कराया जा रहा है, ये बहुत ही गलत बात है। ठीक है, तो देखो अब हुआ क्या है, मैं आपको बहुत ही शॉर्ट में समझाता हूँ और एक एग्जाम्पल के साथ समझाता हूँ। तो देखो प्रेमानंद जी महाराज को मात्र एक छोटी सी वीडियो क्लिप दिखाई गई है, जिस वीडियो क्लिप के सहारे ही पूरे वृंदावन में, पूरे मथुरा में पंडित जी के खिलाफ विरोध चल रहा है ना। वहाँ के संजन मतलब पंडित जी के बारे में कुछ भी बातें कर रहे हैं, है ना।
तो भाई होता क्या है, प्रेमानंद जी महाराज को भी वही एक छोटी सी वीडियो क्लिप दिखा दी जाती है, वो पूरी वीडियो क्लिप नहीं दिखा दी जाती है, ना ही वो पूरी कथा दिखाई जाती है जिसमें पंडित जी ने वो बात बोली हुई थी, है ना। मात्र उसका एक बीच का हिस्सा उठाया जाता है और वो सब में फैला दिया जाता है और प्रेमानंद जी महाराज को भी दिखा दिया जाता है। प्रेमानंद जी महाराज राधा रानी के लिए ही जीते हैं, उनके कण कण में राधा रानी है, उनकी वजह से ही वो जो है मतलब पूरा जीवन अपना व्यतीत कर रहे हैं। प्रेमानंद जी महाराज को सभी लोग अच्छे से मानते हैं, जानते हैं और सभी लोग उनकी बातें भी मानते हैं। यहाँ तक कि पंडित जी ने खुद भी यह बात बोली कि प्रेमानंद जी महाराज को वो खुद भी फॉलो करते हैं, भाई उनकी जो बातें हैं उन्हें भी वो फॉलो करते हैं। पर पंडित जी ने ये बात कही कि भाई उन्हें जो वीडियो है वो गलत तरीके से दिखाई गई है, जिसके बाद उनको ये क्रोध आया और क्रोध आने के बाद उन्होंने ये ये बातें करी। दोस्तों वो वीडियो देखने के बाद जो भी पंडित जी को दिल से मानता होगा ना, उसे ज़रूर बहुत बुरा लगा होगा। पर ठीक है, कोई बात नहीं, क्योंकि प्रेमानंद जी को गलत तरीके से वो वीडियो दिखाई गई और वीडियो दिखाने के बाद प्रेमानंद जी को गुस्सा आया और उन्होंने ये वीडियो यहाँ पर बना डाली, है ना। तो भाई जिस तरीके से आधी अधूरी जानकारी प्रेमानंद जी महाराज को दिखाई गई, भाई उसी तरीके से ये जानकारी सभी को दी जा रही है, उस वीडियो क्लिप को सभी में फैलाया जा रहा है। और ये ज़्यादातर जो किया जा रहा है ये पंडित जी को नीचा दिखाने के लिए किया जा रहा है, नीचा गिराने के लिए किया जा रहा है, उनकी प्रसिद्धि को गिराने के लिए किया जा रहा है, ठीक है। अब एग्जाम्पल मैं आपको एक बताता हूँ कि भाई आप उस एग्जाम्पल से समझना कि क्या हालचाल है, है ना। तो देखो पंडित जी ने एक उपाय बताया है जो कि उपाय विवादों में भी रहा है और बहुत फेमस उपाय भी है जो कि बच्चों के लिए है। वो उपाय जो है वो बेलपत्री पर क्या करने वाला है, शहद लगाने वाला जो उपाय है वो पंडित जी ने यहाँ पर बताया हुआ है कि भाई अगर कोई बच्चा एक बेलपत्र की बीच वाली बड़ी पत्ती पर शहद लगाकर शिवलिंग पर उसे चढ़ा देता है तो भाई वो अगर ना भी पड़ा हुआ होगा ना तो भी भाई वो पास ज़रूर हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसी कुछ आप लोगों ने बात सुनी है यहाँ पर। तो भाई अब यहाँ पर सबसे बड़ी गड़बड़ी क्या है, जो विरोधी हैं उन्होंने सबसे पहले तो वीडियो को काटा, वीडियो को दरअसल पूरा आप लोगों को दिखाया ही नहीं है। दरअसल पंडित जी ने उस पूरे उपाय में ये बात बोली हुई है कि भाई अगर कोई बच्चा अपनी पूरी मेहनत करता है, अपने से पूरी पढ़ाई करता है, अपनी तरफ से जी जान लगा देता है और उसके बाद में वह मात्र पेपर देने से पहले या सुबह सुबह आप वह एक बेलपत्र के बीच वाली बड़ी पत्ती पर शहद लगाकर शिवलिंग पर चिपका आता है तो भाई उसके मन में डर होगा, उसको पढ़ा हुआ याद भी नहीं होगा, तो भी अगर वो पेपर देने जाएगा तो भाई वो कभी फेल नहीं हो सकता। पर उपाय करने से पहले आपको खुद की मेहनत करनी पड़ेगी, खुद का परिश्रम करना पड़ेगा। ये बात भी पंडित जी ने अपने हर उपाय में बोली है। जब भी ये बेलपत्र पर शहद लगाने वाला उपाय बताया है पंडित जी ने हर बार ये बात बोली है। पर विरोधियों ने क्या किया है, वीडियो को काटने वालों ने क्या किया है कि सिर्फ उस बीच बीच की वीडियो को उठाकर लोगों के सामने रख दिया कि भाई बेलपत्र की बीच वाली बड़ी पत्ती पर शहद लगाओ और शिवलिंग पर चढ़ा दो और आप लोग पास हो जाओगे। तो भाई इतनी सी बात को उठाकर जो है फैला दिया गया, जिससे कि इस उपाय पर भी जो है बहुत ज़्यादा विरोध हुआ था। बल्कि आगे पीछे की बात जो थी वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण थी, उसके बिना ये उपाय पूरा ही नहीं होता है। उसी तरीके से ये वाली जो बात है राधा रानी जी को लेकर, भाई वो भी यहाँ पर पूरी यही बात हो रही है। उसमें भी सिर्फ आधी बीच की एक छोटी सी वीडियो क्लिप उठाई गई है, आगे और पीछे क्या बोला है पंडित जी ने वो किसी को भी नहीं पता है। अगर आप उस समय की वो पूरी कथा सुनोगे तो आपको उस कथा का पूरा सार समझ आएगा कि आखिर पंडित जी ने उस बीच समय में वो बात राधा रानी जी के बारे में क्यों बोली, क्या राधा रानी जी के बारे में पहले उन्होंने क्या बोला, बाद में क्या बोला, ये किसी को नहीं पता है। बस एक, उस एक छोटी सी वीडियो क्लिप को लेकर सभी लोग भड़के हुए हैं, बल्कि ऐसा नहीं होना चाहिए, पहले पूरी चीज़ की जाँच होनी चाहिए, ठीक है।
अब दोस्तों पंडित जी ने जो है ना आप लोगों को हम बता दें कि न्यूज़ 18 पर एक इंटरव्यू भी दे दिया। हमें कभी ये बात अच्छी नहीं लगती कि पंडित जी खुद आकर मतलब क्या करें कि भाई न्यूज़ चैनल पर इंटरव्यू दें, क्योंकि न्यूज़ चैनल हमेशा क्या करते हैं कि भाई लड़ाई को बढ़ाने की कोशिश करते हैं, गलत तरीके से जो है मतलब किसी को भी यहाँ पर वो मतलब सामने रख देते हैं। तो इसलिए हम कभी ये नहीं चाहते कि पंडित जी किसी भी न्यूज़ चैनल पर अपना इंटरव्यू देने जाएँ। पंडित जी अगर सबसे अच्छे ज़्यादा कहीं अच्छे लगते हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ व्यासपीठ पर लगते हैं, इसके अलावा वो कोई और अच्छे नहीं लगते हैं। तो भाई अभी उन्होंने क्या किया है, कल ही वो वीडियो निकल कर आया है न्यूज़ 18 पर, उन्होंने अपना जो है एक इंटरव्यू दिया है, जिस इंटरव्यू में जो है मतलब जो वहाँ के एंकर थे उन्होंने कुछ कुछ प्रश्न किए जिनका जो पंडित जी ने बहुत ही अच्छे से यहाँ पर जवाब दिया है ना। तो भाई ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, पंडित जी को कभी भी मतलब ऐसी स्थिति मत बनने दो आप लोग कि भाई उन्हें मतलब डिबेट करना पड़े या न्यूज़ चैनल पर जाकर बातें करना पड़े, क्योंकि न्यूज़ चैनल वालों को आप लोग जानते हो, वो न्यूज़ चैनल वाले कभी ये नहीं चाहेंगे कि लड़ाई रुक जाए, वो हमेशा लड़ाई को भड़काते ही रहेंगे, क्योंकि लड़ाई को भड़काने से उनको फ़ायदा होता है, लड़ाई शांत होने से उनको फ़ायदा नहीं होता है, ठीक है। तो पंडित जी से हम निवेदन करेंगे आप किसी न्यूज़ चैनल पर मत जाना, बाकी हम सभी लोग आप लोगों के साथ हैं, और अगर आप लोग भी साथ हो तो एक कमेंट यार कर देना, क्योंकि आज अगर कोई उपाय मतलब पंडित जी बताते तो आप सभी लोग उसे सुनते करते भी ज़रूर। तो भाई आज पंडित जी को लेकर कुछ कुछ बातें इतने सारे लोग कह रहे हैं, तो भाई हमें भी चुप नहीं बैठना चाहिए, क्योंकि भाई पंडित जी भी लाखों करोड़ों लोगों के दिल में बसते हैं, उनके द्वारा बताए गए उपाय, दरअसल बहुत सारे लोग इन्हें टोटके कहते हैं, टोटके अलग होते हैं, उपाय अलग होते हैं। पंडित जी हमेशा उपाय बताते हैं, कभी टोटके नहीं बताते हैं, इस बात का भी आप लोग विशेष रूप से यहाँ पर ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों कई सारे साधु संत हैं जो वृंदावन मथुरा वगैरह के हैं, भाई वो वहाँ से क्या मतलब मांग कर रहे हैं कि पंडित जी माफ़ी मांगे। सबसे पहले तो हम आपको एक बात बता दें कि पंडित जी ने माफ़ी पहले से मांग ली है, उन्होंने ये बोल के माफ़ी मांगी है कि अगर हमारी वाणी से निकले हुए किसी शब्द से किसी को भी कोई ठोस ठेस पहुंची हो तो भाई उसके लिए हम क्षमा मांगते हैं, वो भी व्यासपीठ से क्षमा मांगी है, सबके सामने क्षमा मांगी है। अगर क्षमा ना मांगनी होती तो भाई उस दिन ओंकारेश्वर की कथा में पंडित जी उस दिन क्षमा ना मांगते। पर जब भी सभी लोग साधु, साधु संत लोग क्या कह रहे हैं कि भाई उन्हें माफ़ी मांगनी पड़ेगी, उन्होंने जो बात कही है उसके ऊपर, है ना। तो भाई माफ़ी पंडित जी ने पहले ही बोल दिया है कि अगर हमारी निकली हुई वाणी से किसी को भी कोई ठेस पहुंची हो, चाहे साधु संत हो चाहे कोई व्यक्ति हो, तो भाई उसकी तरफ से जो है उन्होंने माफ़ी मांग ली है। व्यासपीठ पर बैठकर माफ़ी मांगना एक बहुत बड़ी बात होती है और अकेले में मांग, माफ़ी मांगना एक बहुत अलग बात होती है, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखिए। ये अब जो बातें हो रही हैं ये सिर्फ उन विरोधियों की तरफ से हो रही हैं जो पंडित जी का नाम नीचे गिराना चाहते हैं और ऐसा चाहते हैं कि पंडित जी की अब कथाएं ना हो, पर वो लोग बिल्कुल इस काम में विफल होंगे, ऐसा कभी कुछ नहीं होने वाला। पंडित जी को जो लोग दिल से मानते हैं भाई वो हमेशा ही ऐसी मतलब वो पंडित जी को मानते रहेंगे, है ना। बहुत सारे लोग ये भी अभी कह रहे हैं कि भाई पंडित जी फेमस होने के लिए ऐसे ऐसे बयान दे रहे हैं, तो हम आपको एक बात बता दें, पंडित जी कोई आज से फेमस नहीं है, बहुत साल हो चुके हैं अभी उन्हें फेमस होते हुए, है ना। तो भाई पंडित जी को फेमस होने के लिए ये छोटी छोटी बातों के बारे में बात करने की ज़रूरत नहीं है। पंडित जी कभी भी ये छोटी मोटे विवादों पर बोलते ही नहीं है। वो तो आज प्रेमानंद जी महाराज ने अपने कटुवाणी से उनको कुछ कुछ शब्द किए, इसीलिए उन्होंने एकदम से मतलब दूसरे ही दिन जो है तीसरे दिन ही अपनी व्यासपीठ से जो है मतलब कुछ कुछ बातें आदर और सम्मान से मतलब सभी लोगों से बोल दी, वरना पंडित जी इन सभी विवादों में पड़ते ही नहीं है। वो भले ही विवाद चलता रहे पर उन्हें कोई मतलब नहीं रहता। महीने भर से वृंदावन में यही विवाद चल रहा था पंडित जी को लेकर, पर उन्होंने कुछ नहीं बोला। पर जब एक विशेष और उनके चाहने वाले ही संत ने कुछ बोल दिया तो इसी वजह से उन्हें जो है बोलने पड़ा, क्योंकि प्रेमानंद जी महाराज को पंडित जी खुद भी मानते हैं, दिल से मानते हैं, उनको फॉलो करते हैं, उनकी बातों को भी यहाँ पर सुनते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों ये सारी जो चीज़ें की जा रही हैं ये सिर्फ एक ही काम के लिए की जा रही हैं, ताकि पंडित जी को बदनाम किया जा सके, उनके नाम को गिराया जा सके। और दोस्तों वो वीडियो ज़रूर गलत तरीके से लोगों के सामने लाया गया है और जो विरोधी हैं भाई वो इस समय बहुत ज़्यादा खुश होंगे, क्योंकि उनकी जो चाल है वो कामयाब भी यहाँ पर हो रही है। हर बार पंडित जी का कोई ना कोई ऐसा मतलब भाषण निकाल लिया जाता है या छोटी सी क्लिप निकाल ली जाती है जिसको लेकर हमेशा यहाँ पर विवाद खड़ा किया जाता है। और हम आपसे निवेदन करेंगे एक बार उस चीज़ की, उस वीडियो की पूरी अच्छे से तफ्तीश कर लें, उसके बाद ही जो है आगे की कुछ बात बोलें, क्योंकि एकदम से देखो सिर्फ एक वीडियो की वजह से कितना बड़ा विवाद हो गया है और उस वीडियो में भी ना जाने क्या क्या यहाँ पर बातें कही गई हैं, है ना। तो भाई उसके बाद पंडित जी से ये भी एक पूछा गया इंटरव्यू में कि भाई पुलिस कंप्लेंट आपके खिलाफ हुई है तो भाई उस पर आप क्या कहना चाहेंगे। तो पंडित जी ने सीधी सी बात कही कि हमारे पास पुलिस को लेकर या किसी कहीं से भी कोई भी फ़ोन नहीं आया है कि आपने ऐसी बात क्यों बोली। जो भी कुछ चल रहा है ये पूरा सोशल मीडिया पर ही चल रहा है, वीडियोज़ के जरिए ही चल रहा है। पंडित जी के पास अभी कोई ऐसा नोटिस या कुछ भी फ़ोन वगैरह नहीं आया है, ठीक है। और पंडित जी ने ये बात भी कही कि पुलिस अगर कंप्लेन हुई है तो भाई पुलिस पहले उस चीज़ की जाँच करेगी, तभी तो उस पर एक्शन लेगी ना। संविधान भी तो कोई चीज़ होती है, कानून भी तो कोई चीज़ होता है। भाई अगर पंडित जी ने कुछ बात बोली है और पुलिस अगर उनसे पूछेगी तो भाई वो पूरा प्रमाण बताएंगे और प्रमाण बताने के बाद मथुरा वृंदावन में वो जाकर उस चीज़ की पूरी तफ्तीश करेंगे, चेक करेंगे कि हाँ जो बात बोली गई है वो सही है या नहीं। उसके बाद पंडित जी खुद जानते हैं और पुलिस वाले भी खुद जानते हैं और जो लोग देख रहे हैं वो भी खुद जानते हैं कि भाई जो सच्चाई होगी वो सबके सामने आ ही जाएगी, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आप सभी लोगों से मात्र एक ही निवेदन है कि देखो जब पंडित जी उपाय बताते हैं, जब पंडित जी हर बात बताते हैं, हम उनकी हर बात मानते हैं, पर आज पंडित जी मतलब पंडित जी को मन से दिल से कितना बुरा लग रहा होगा ये शायद हम और आप नहीं समझ सकते। पर आज मात्र आपके उनको साथ की ज़रूरत है, तो क्या आप उनका साथ नहीं दोगे? आज अगर हम यही वीडियो जो है उपाय की बनाते तो आप सभी लोग ज़रूर देखते हैं ना, पर आज ये उनके लिए हम वीडियो बना रहे हैं कि भाई आप लोग उनका साथ दीजिए, क्योंकि आज जो भी वीडियो आप लोग खोल कर देख लो उसमें ज़्यादातर जो लोग हैं वो यही कह रहे हैं प्रेमानंद जी महाराज जो है सही हैं, उन्होंने जो भी कहा बिल्कुल सही कहा। बल्कि कोई ऐसा नहीं सोच रहा है कि भाई पंडित जी ने पंडित जी के बारे में क्या क्या बातें कही गई हैं। अगर पंडित जी चाहते तो पंडित जी क्या कुछ नहीं बोल सकते थे, पर पंडित जी ने कितने आदर और सम्मान से सभी संतजनों का सम्मान किया और दंडवत प्रणाम करते हुए बोला कि भाई अगर कोई भी वृंदावन से फ़ोन आएगा तो भाई वो उनको वहाँ पर जाएंगे और दंडवत प्रणाम करके इसका प्रमाण देंगे कि भाई जो जो भी उन्होंने बातें बोली हैं वो किस आधार पर बोली हैं, ठीक है। तो भाई पंडित जी का बहुत ही जो स्वभाव है वो बहुत ही अच्छा है भाई, बस आप लोगों का यहाँ पर साथ चाहिए।
एक एक व्यक्ति जो पंडित जी को सच में दिल से मानता हो, उनके उपायों को अच्छे से फॉलो करता हो, भाई उनके व्रतों को करता हो, मतलब पंडित जी जो उपाय बताते हैं उनको वो व्रत करता हो, तो भाई वो एक बार कमेंट में जाकर ज़रूर एक बार लिख देना कि हाँ हम पंडित जी के साथ हैं और पंडित जी जो भी करेंगे वो सही करेंगे। हम ये नहीं बोल रहे हैं कि भाई आज ये सही है या वो सही है, बस विरोधियों की तरफ से पंडित जी का नाम नीचे गिराने के लिए इस तरीके की वीडियो वायरल की जाती हैं जिसमें वो आज सफल भी होते हुए नजर आ रहे हैं। पर अगर आप लोग साथ रहेंगे तो ये सफल असफलता में बदल जाएगी, इसलिए आप लोगों का साथ चाहिए। इस वीडियो को आप लोग शेयर कर देना, क्योंकि शेयर करने से ही जो है ये जानकारी ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगी और पंडित जी के साथ लोग यहाँ पर बने रहेंगे। अभी कुछ लोगों को तो, को तो इस बारे में कुछ पता ही नहीं है। भाई आप लोगों से निवेदन है इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, मतलब इस वीडियो को शेयर कर दें अपने किसी प्रियजन के साथ और कमेंट्स में जाकर एक कमेंट ज़रूर कर दें कि श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हम पंडित जी के साथ हमेशा रहेंगे। बस इतना सा कमेंट चाहिए। बाकी मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में पंडित जी की कोई भी एक अच्छी सी खबर लेकर। बस हम ये चाहते हैं कि पंडित जी किसी भी न्यूज़ चैनल पर ना जाएं, क्योंकि पंडित जी अगर अच्छे लगते हैं तो सिर्फ और सिर्फ व्यासपीठ पर लगते हैं। आपके हिसाब से क्या है वो सारी बातें आप कमेंट्स में हमें बता सकते हैं। ओम नमः शिवाय, जय भोले बाबा, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।